हेलो दोस्तो मैं अनंद इलेक्टीशन और आप देखा रहें अपना चैनल गौतbn bोट टेकनिकल चैनल तो आपके अपने आरई टेकनिकल चैनल में आपका स्वागत है, तो दोस्तों आज के जो मेरी मुएके टोपी कैसे वोट का कनेक्शन कैसे करते हैं, तो चली यह भी फटा एक तार लेने के बाद से स्वीच के निच ले व़ले लगा लेना है और एक साथ में नीच व़ले इसे के जो आपको दिखाई दे रहें इनको अछी तरीके से लगा करके टाइट कर लेना है ठीक ना तो मैं आपको बताना चाहता हूं भी मैं ब्यूरु को थोड़ा इस्पीड मैं बढ़ा देता हूँ प्रॉप आपना को बढ़ा कि अज़ को और सहुंगा आपना को पको अजय की तपना मौन है स्टेजर बढ़ा हुआ हुआ है अबड़ा हुआ है कर दो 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 दो प्रजब माने दोग जोगा है आपार्णफास आपार्णफा एक 30 मी अुप झाया दोस्ते जैसे आप देख पा रहे हैं कि हमारा बूट लगव लगव अब कंपलिट हो चुका है तो मैं आपको बता देना चाहता हूं इसका मेन तार भी में निकालके दिखा देना चाहता हूं तो आपको शिंपल से एक तार को छील लेना है या पिल्याज की साहता से ठीक ना उसके बास से मैं आपको बता देना चालता हूं तो मैं आपको सबसे पहले बता देना चालता हूं यह हमारा 220 V KC 사पलाईस आता है यह सब यह सबी सुईचों में नीचल वाले हिस्से में अच्छी तरीके से चला जाता है जैसे कि आप देख पा रहें अब मैं इसके बाद से आपको बता देना चाहता हूं कि इन जितने पेच होते हैं जो इसको बहुत यह अच्छी तरीके से आपको आपको बता देना चाहता हूं जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसके बास से आपको उपर आपको क्या करना है यहां से यह को connect करना यह पूसरे नमबर वाले स्वीच के यहां से नीचे वाले स्वीच था और हूब इसके बाद से प्रेका यहां पूरोड करना है Ah इसको उपर से झाय में है कनेक्ट कर दिया हुए इसको भी लाकर के यहां पे एक तर को कनेक्ट किया गया इस निटल से इस निटल को चाल दिया हुं जो की 220 वोल्ट की सप्लाई में जाए ये जो हमारे दो तार आप देख पा रहे हैं इन दोनों तार की साहता से आप क्या करेंगे इस बोड में लाइट ला सकते हैं और इस बोड को अच्छी तरीके से अपरेट करा सकते हैं जैसे आप देख पा रहे हैं अब इस बोड को इस तार को दोनों को ले करके आप लाइट म आप तक मिलता रहे तो चलिए फिर मिलता है कि इस नेस्टे वीडियो के साथ सब तक कि लिए बाइगे